दोस्तों, आज मार्केट में गिरावट देखने को मिली। सुबह से ही मार्केट का मूड बिल्कुल खराब था और लास्ट मोमेंट तक गिरावट हुई। तो इस गिरावट के पीछे जो मेन रीजन था वो था आपका कहीं ना कहीं बैंक निफ्टी बैंकिंग स्टॉक में प्रेशर देखने को मिली, स्पेशली एचडीएफसी बैंक में। इसके अलावा बात करेंगे ऑटो सेक्टर की या फिर एफएमसीजी की, तो सभी का सभी क्या था, बिल्कुल वीक था और बहुत गिरावट हुई, जिसकी वजह से ओवरऑल निफ्टी पे प्रेशर था। वहीं पे IT की बात करेंगे तो IT में गिरावट ना के बराबर हुई, वो कहीं ना कहीं बुलिश मोड में था, थोड़ा सा मार्केट को संभाल के रखा। तो आज इस वीडियो में बात करना चाहूंगी आज इंट्राडे में आपको किस तरीके से ट्रेड करना था, कैसे मॉर्निंग में मार्केट ने इंडिकेट कर दिया था आज गिरावट हो सकती है और कल के दिन मार्केट किस तरीके का मूवमेंट दिखा सकता है, कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट होंगे, क्या अगेन गिरावट होगी या यहीं से एक रिकवरी देखने को मिल सकता है। एवरीथिंग डिटेल में बात करेंगे, आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। चैनल पर न्यू है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और दो दिग्गज का रिजल्ट भी आया है, एक इन्फोसिस दूसरा विप्रो, इसके बारे में भी लास्ट में बात करेंगे, तो बिल्कुल आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा। देखिए, सबसे पहले बात करना चाहूंगी यहाँ पे निफ्टी के बारे में, और निफ्टी में आज 300 पॉइंट के आसपास की गिरावट हुई है। ओके, मॉर्निंग में ही निफ्टी ने क्लियरली कहा था कि गिरावट हो सकती है। रीजन क्या था? तो पहला रीजन था गैप थ्योरी। क्या था? गैप थ्योरी मींस कि ओपन हाई सेम था। और मैंने आपको बिल्कुल 9:16 में, आप देखो ना 9:16, मैंने आपको बस 9:16 में मैसेज कर दिया था कि ओपन हाई सेम है। आप चाहें तो देख सकते हैं, मे बी आपको ट्रस्ट ना हो, आपको ले चलेंगे Telegram चैनल पर। और यहाँ पे बताना चाहूंगी, देखिए nivesh academy ऑफिशियल नाम से Public Telegram Channel है, आप चाहें तो उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों बिल्कुल आपको दिखाएंगे, यहाँ देखिए 9:17 में मैसेज का टाइम देखिए कितना है, 9:17। हमने मैसेज क्या किया था, निफ्टी ओपन हाई सेम, ठीक है, रिलायंस इन्वर्टेड हैमर, ये चार्ट अपडेट किया था। इसके बाद आप देखेंगे तो और भी चार्ट मिलेगा आपको। दोस्तों बैंक निफ्टी सपोर्ट जो 51,700 का था, जो हमने कल के वीडियो में बताया था, यदि अब ब्रेक होता है तो फर्दर फॉलिंग होगी। और उसके बाद आप देखेंगे तो लगभग 400 से 500 पॉइंट की गिरावट बैंक निफ्टी में हुई, ठीक है। इसके बाद ब्रिटानिया का वीकली चार्ट भी हमने अपडेट किया था, इसमें भी गिरावट हुई 100 पॉइंट से ज्यादा की। जोमेटो में भी गिरावट हुई, टीसीएस में अपसाइड मूव देखने को मिला, ठीक है, ये थोड़ा होल्ड किया हुआ था मार्केट को। और सबसे जो बड़ी गिरावट हुई यहाँ पे जब निफ्टी में सपोर्ट ब्रेक हुआ 24,900 का। कहाँ पे देखिए ये जो ट्रायंगल है ये भी हमने आपको अपडेट किया था, और जैसे ही ये ट्रायंगल ब्रेक किया ना सपोर्ट, यहां से निफ्टी ने जो लो लगाया था 24,748 या कुछ ऐसे ही इसी के आसपास कहीं पे लो लगाया था, ठीक है। मीन्स कि यहां से 150 पॉइंट के आसपास की और भी गिरावट हुई। पहले 100 पॉइंट गिर चुका तो उसके बाद और गिरावट हुई, ठीक है।
तो एक एक अपडेट आपको ना यहाँ पे मिल जाता है, तो आप लोग चाहें तो फटाफट इसको ज्वाइन भी कर सकते हैं, ठीक है। देख सकते हैं उसका मैंने बजाज फाइनेंस का चार्ट भेजा था, बजाज फाइनेंस अच्छा मूव दिया, बाद में गिरावट हुई बट पहले इसने अपसाइड मूव दिया था, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पर निफ्टी फिफ्टीन पे हैमर है दोस्तों, पैटर्न फॉर्म हुआ था बट ऊपर नहीं गया था, ठीक है। तो होल डे आपको यहाँ पे लाइव मार्केट अपडेट मिलता है। इसके अलावा एक अदर न्यूज है वही बोलना चाहूंगी, यदि आप लोगों को stock market के बारे में डिटेल में सीखना है, जैसे मैं आपको डेली analysis करके यहाँ बताती हूँ मार्केट के मूवमेंट के बारे में, मार्केट के ट्रेंड के बारे में, वैसे ही आप analysis सीख सकते हैं यदि आप Webinar ज्वाइन करते हैं तो। नाइनटीन्थ अक्टूबर को Webinar होने वाला है दस से लेकर के एक पी एम तक। एक छोटा सा फी है नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, कोई बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है, तो आप लोग चाहें तो रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा और साथ में आपको रिकॉर्डिंग भी इसका मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग इस चैनल को फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पे मैंने क्या बताया, मॉर्निंग में ही आप देखोगे तो मॉर्निंग में ही क्या था, ओपन हाई सेम था, ठीक है। एक एक दोस्तों यहाँ पे लेवल ब्रेक करता ये चला गया, ठीक है। अच्छा एक चीज और यहाँ पे थोड़ा सा सीखने वाली बात है, थोड़ा सा आप लोग सीख लीजिए। यहाँ देखिए, यहाँ पे एक इसने हैमर फॉर्म किया था, ठीक है, नियर सपोर्ट हैमर फॉर्म किया बट यहाँ से ऊपर नहीं गया। तो यहाँ पे मैं ये सिखाना चाह रही हूँ आप लोगों को कि सिर्फ पैटर्न फॉर्म होने से नहीं होता है, एग्जीक्यूशन भी होना चाहिए। मीन्स कि यदि इसका हाई ब्रेक होता तो ही आपको ट्रेड बनाना था, हाई ब्रेक नहीं हुआ, आप बच गए और यहाँ से गिरावट कंटिन्यू रही, ठीक है। तो कभी भी कोई पैटर्न फॉर्म होता है बाई या सेल का, तो वहां पे ट्रेड का एग्जीक्यूट होना इंपॉर्टेंट होता है। मीन्स की कंफर्मेशन बिल्कुल जरूरी होती है, उसके बाद ही आप वहां पे ट्रेड प्लान करें, ठीक है। चलिए अब ज्यादा टाइम नहीं लेंगे, सीधा बात करेंगे कल के लिए, कल क्या कुछ हो सकता है। तो थोड़ा सा चार्ट को डिटेल में आप समझो। निफ्टी काफी इंपॉर्टेंट लेवल के पास में खड़ा है, ठीक है। मीन्स कि यहां से कुछ भी हो सकता है, make and break level. Means के नीचे भी गिरावट बहुत आ सकती है और यहां से बाउंस बैक भी देखने को मिल सकता है। कहीं ना कहीं यहाँ पे एक head and shoulder pattern form हुआ है, ये देखिए आप, क्या है, एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न है, ठीक है। हेड एंड शोल्डर में क्या होता है कि यदि क्या हो, कल के दिन इस कैंडल का लो ब्रेक होता है, मीन्स कि आज का जो लो है, लो की बात करेंगे तो 24,730, 24,730 का आज लो है, ठीक है। यदि ये लो ब्रेक होता है तो यहां से एक पैनिक सेलिंग देखने को मिल सकता है। मीन्स कि यहां से निफ्टी में कितनी गिरावट होगी, यहां देखिए, ठीक है, सीधा सीधी मान के चलिए कि क्या बोलूं मैं यहां से, मतलब ये स्लोली 24,000 भी आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। एसएल क्या होगा, इस कैंडल का हाई मीन्स कि 25,000 कितना है आज का, 23 के आसपास का था, यस 25,023 का एसएल होगा। और यहां से ये हो सकता है स्लोली चौबीस हजार, मतलब twenty four five hundred, twenty four three hundred, slowly ये आ सकता है। कहां तक? 24,000 भी, तो कोई बड़ी बात नहीं है। यदि कल के दिन ये क्या करता है, कंटिन्यू इसके नीचे रहता है 24,800 के नीचे, क्योंकि अभी 24,800 इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन गया। यदि इसके नीचे रहता है तो मार्केट का जो ट्रेंड है वो अगेन बियरिश में चला जाएगा। ठीक है, इंट्राडे के अंदर आप बाई में ट्रेड बना सकते हैं यदि कल क्या हो, इसका लो ब्रेक नहीं होता है और यहाँ पे कोई पैटर्न फॉर्म करता है ये निफ्टी 15 मिनट टाइम फ्रेम पे या 30 मिनट टाइम फ्रेम पे, और ये क्या करता है 24,800 के ऊपर आ जाता है, तो फिर आप यहाँ पे बाई साइड में भी ट्रेड प्लान कर सकते हैं। मैंने आपको दोनों बातें बताई, क्या कि Nifty make and break level के पास में है, यदि ये कंटिन्यू 24,800 के नीचे सस्टेन करता है नीचे, तो क्या होगा, यहां से निफ्टी का एक नया डायरेक्शन होगा बियरिश का। ठीक है, मीन्स कि यहां से further market overall sell on rise में आ जाएगा। बट वहीं पे यदि 20 मतलब कोई पैटर्न फॉर्म करता है 24,800 के ऊपर जाता है, तो फिर इंट्राडे के अंदर वो क्या होगा, बाय होगा। ठीक है, समझ में आ गया? ध्यान रखिएगा, ट्रेड ऐसा नहीं होता है। ठीक है, डेप्थ में analysis कीजिए, फिर आप वहां पे ट्रेड प्लान कीजिए। अब बात करेंगे बैंक निफ्टी के बारे में। तो बैंक निफ्टी में भी क्या हुआ है, एक मुरबुजू कैंडल फॉर्म हुआ है, गजब की गिरावट। कल हमने क्या कहा था, बैंक निफ्टी कहाँ था, फंसा हुआ था 300 रेंज में, कहाँ पे 52,000 ऊपर में और नीचे में 51,700। हमने क्या कहा, बड़ा मूव ऊपर या नीचे। ओके, जैसे 51,700 ब्रेक हुआ, तेजी से ट्रिपल सेंचुरी लगा। <laughs> तेजी से ये क्या किया, 51,400 जो हमने लेवल दिया था वहां तक ही आ गया, और इसके बाद ये भी ब्रेक हो गया स्लोली और भी नीचे ये चला गया। तो बिल्कुल वन वे मूव था। तो यहाँ पे देखिए, यदि आप सही से analysis किए होंगे तो बिल्कुल आपको प्रॉफिट हुआ होगा। ठीक है, आप देखो ना यहाँ पे जैसे ये ब्रेक हुआ ना, आप देखो लंबा कैंडल ये यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, लेवल ब्रेक हुआ, गिरावट हुई, सिंपल सी बात है। तो अब किसने बाई किया होगा तो बेवकूफी किया होगा, सिंपल सी बात। ठीक है, अब यहाँ पे डायरेक्ट बात करेंगे कल के लिए, ओवरऑल बात करेंगे अब बैंक निफ्टी में यहाँ से क्या कुछ हो सकता है। तो थोड़ा सा इस चार्ट को मिनिमाइज करना चाहूंगी यहाँ पे, और देखिए ध्यान से समझिएगा। ठीक है, ये कहाँ पे खड़ा है बैंक निफ्टी, यहाँ देखो आप प्रीवियस लो 51,000, ये क्या हो गया, इंपॉर्टेंट सपोर्ट, क्या हो गया, इंपॉर्टेंट सपोर्ट। ओके, और यहीं से ये एक अपसाइड मूव दिखाया था, यहां से 1000 पॉइंट का रैली देखने को मिला था। ठीक है, अगेन मार्केट वहीं पे आ गया। इस कैंडल की लो की बात करेंगे तो लो आज का जो लो है 51,150 का, तो इसको आप मान सकते हैं कोई बड़ी बात नहीं, 150 पॉइंट बस ऊपर है इसे। ठीक है, और यहाँ पे इसने एक पैटर्न भी फॉर्म कर दिया है। तो यदि कल के दिन क्या करता है, सस्टेन करता है, इसको ब्रेक नहीं करता, आज का जो लो था इसको ब्रेक नहीं करता, रिस्पेक्ट करता है, तो अगेन ये यहाँ से कोशिश करेगा कहाँ जाने का, 51,000 अगेन 700 को टच करेंगे, क्योंकि ये है हैवी रेजिस्टेंस, ठीक है। पहले ये जाएगा 51,400, 500, फिर उसके ऊपर गया तो 51,700 मीन्स कि इसको रिटेस्ट करने के लिए जा सकता है। तो यहाँ पे क्या, यहाँ से यहाँ तक क्या होगा, बाई साइड का ट्रेड हो सकता है। बट वहीं पे दूसरी ओर यदि ये ब्रेक होता है और मेनली 51,000 ब्रेक होता है, तो फिर यहाँ पे भी एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिएगा। फिलहाल यहाँ पे एक पैटर्न है और इसके अकॉर्डिंग ये ऊपर जा सकता है। तो कल यदि फ्लैट ओपनिंग होती है कहीं पे भी इस एरिया में, तो इंट्राडे के अंदर आप बाय साइड में ट्रेड प्लान कर सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करना चाहूंगी दिग्गज आईटी कंपनी विप्रो के बारे में, क्योंकि विप्रो का आज आया है रिजल्ट और रिजल्ट अच्छा आया है। दूसरी खुशखबरी ये है कि विप्रो ने वन इस टू वन का बोनस भी दिया है। क्या दिया है? वन इस टू वन का बोनस भी। इसका रिकॉर्ड डेट अभी मैंने नहीं देखा है, पता नहीं रिकॉर्ड डेट आया है कि नहीं आया, बट बोनस के बारे में मुझे पता है। वन इस टू वन का बोनस भी इसने आ, दिया है, ठीक है। अब यहाँ पे इसके ओवरऑल रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट कहीं ना कहीं अच्छा आया है, मार्केट जो उम्मीद कर रहा था उससे बेटर ही आया है। तो देखिए कल क्या होता है, ठीक है। देखिए मार्केट यदि फ्लैट ओपन वैसे तो गैप अप गैप डाउन का ही चांस होगा कल, जहां भी ओपनिंग होता है। यदि नीचे होता है तब तो कहीं ना कहीं ये बाइंग का मौका दे सकता है। या फिर आज बजाज ऑटो का देखेंगे जिससे रिजल्ट खराब आया तो क्या हुआ, 12% की वहां पे गिरावट देखने को मिली, ठीक है। तो इसका रिजल्ट खराब नहीं आया विप्रो का, बट फिर भी कुछ भी हो सकता है, हो सकता है गैप डाउन ओपन हो जाए नीचे में, कहाँ पे इसका नेक्स्ट सपोर्ट कहाँ है, 520 के आसपास में, यहाँ पे ओपन हो जाए, या फिर गैप अप ओपन हो जाए सीधा कहाँ पे, नियर रेजिस्टेंस 537 के आसपास में, यहाँ पे 540 के आसपास में, या फिर बहुत ज्यादा 550 के आसपास में, ठीक है। तो बहुत बड़ा यदि गैप अप होता है ना तो वहां पे चेज नहीं कीजिएगा, थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा, ठीक है, चेज नहीं कीजिएगा। हाँ, यदि फ्लैट ओपन हो या बहुत ज्यादा गैप डाउन होता है और वहां से रिवर्सल फॉर्म करे तो फिर वो एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है। तो कल के लिए विप्रो को बिल्कुल रडार पे रख सकते हैं। वहीं पे दोस्तों इन्फोसिस के बारे में भी बात करेंगे, बिल्कुल बात करेंगे, क्योंकि इन्फोसिस का थोड़ा सा आप चार्ट देखिए, इन्फोसिस ऑल टाइम हाई पे है। यहाँ देखिए इन्फी कहाँ है, ऑल टाइम हाई पे, और इन्फी का जो रिजल्ट आया है ये भी काफी अच्छा आया है, ठीक है, पॉजिटिव है। तो यहाँ पे क्या होगा ना, देखो एक चीज समझिए आप, ठीक है, एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग बता रहे हैं आपको। कभी कभी क्या होता है ना, बहुत अच्छा रिजल्ट भी आता है तो वहां पे भी मार्केट में गिरावट होती है। ऐसा नहीं कि अच्छा रिजल्ट है तो ये ऊपर जंप ही करेगा और खराब रिजल्ट है तो वो टूट ही जाएगा। भाई जो स्टॉक पहले से टूटा हुआ है वो कितना टूटेगा, जो भागा हुआ वो कितना भागेगा, समझ में आया। तो यहाँ देखिए यदि बहुत ज्यादा ऊपर ओपन होता है, ठीक है, यहाँ से बहुत ज्यादा ऊपर और ओपन हाई सेम कर देता है, तब क्या होगा, तब वहां पे आपको सेलिंग का मौका मिलेगा। सेल तब तक नहीं कीजिएगा जब तक ओपन हाई सेम ना हो या कोई पैटर्न ना बनाए, ठीक है।
और यदि बहुत ज़्यादा गैप डाउन भी ओपन होता है तो वहाँ पे देखिएगा, हो सकता है फिर क्या प्रॉफिट बुकिंग भी हो सकता है ना, जिनके पास में पहले से होगा तो वो प्रॉफिट बुक भी कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं। और यहाँ पे कहीं ना कहीं यदि ये दोस्तों ब्रेक होता है, एक इंपॉर्टेंट लेवल है इसका 1916 का, यदि ये ब्रेक हुआ तो फिर यहाँ पे सेलिंग देखने को मिल सकता है, ठीक है। फिलहाल आप देखेंगे तो यहाँ पे आ जाइए, अच्छे समझ में आएगा। यहाँ पे इसके ऊपर यहाँ पे रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट 1970, बट ये आपको मिलेगा कहाँ, फ्लैट ओपन होगा ही नहीं, या तो गैप अप या गैप डाउन, ठीक है। तो जैसी ओपनिंग होगी उसके अकॉर्डिंग आप इसमें ट्रेड प्लान करना, डायरेक्ट कूद मत जाइएगा। हाँ ओपन है सेम होगा तो वहाँ पे रिस्क आप ले सकते हैं छोटा सा एसएल के साथ में। इसके अलावा बोलना चाहूँगा दोस्तों, एक स्टॉक है रिलायंस का, जिसका रिजल्ट भी आ गया है, बोनस भी उसने दे दिया वन इस टू वन का, डेट भी दे दिया है, अट्ठाईस का है, ठीक है, ट्वेंटी एट अक्टूबर का है। यदि आपके पास में ट्वेंटी एट अक्टूबर से पहले वह स्टॉक होगा, वो रिकॉर्ड डेट है, तो आपको बोनस मिलेगा वन इस टू वन का। तो लास्ट डेट ऐसे ट्वेंटी फाइव को ही है, क्योंकि सैटरडे संडे आता है बीच में, तो पच्चीस को ही है, ठीक है। पच्चीस अक्टूबर तक आपके अकाउंट मतलब डीमेट में होना चाहिए तो आपको मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ना साथ में पैटर्न भी है, एच फोर पे देखेंगे तो इसमें एक अच्छी बाइंग हो सकती है। मार्केट को कहीं ना कहीं क्या है, जहां पे सब मिलके डुबा रहा है निफ्टी को, वहां पे ये थोड़ा सा उसको क्या करेगा, पुश कर सकता है, सहारा दे सकता है। तो इससे आप लोग बिल्कुल रडार पे रख सकते हैं। इसके अलावा बहुत से स्टॉक है, आज मैंने देखा बजाज फाइनेंस टूटा है, ऑटो स्टॉक काफी टूटे हैं, तो इन सभी में बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल सकता है एक दो दिन में, ठीक है। तो सभी को आप एनालिसिस कीजिएगा, ठीक है। दोस्तों यहाँ जो भी हमने बताया है कोई भी टिप्स रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, मुझे जैसा लगा मैंने आपको बताया, आपको ट्रेड करना होगा खुद के एनालिसिस के अकॉर्डिंग ट्रेड कीजिएगा। आशा करते हैं आज के वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे न्यू है तो प्लीज सब्सक्राइब भी कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।